नमस्कार स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप्स हिंदी में हलो दोस्तो आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल हेल्टिप्स हिंदी में दोस्तो आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक गलास गर्म दूद के साथ दो खजूर के ये फायदे करोडों खर्च के बाद भी नहीं मिलेंगे आईए जानते हैं इसके बारे में आज मैं आपको खजूर के फाइदे बताने वाली हूँ, अगर आप रोजाना दो से चार खजूर हमारे अनुसार खाएंगे तो आपको बहुत सारे फाइदे मिलेंगे और ऐसे फाइदे मिलेंगे जो आपने कभी सूचा भी नहीं होगा खजूर वैसे स्वाद में बहुत ही मीठा होता है लेकिन बाहर का जो रंग होता है वो बहुत सारे लोग उसे देख कर ही खाने से मना कर देते हैं और कुछ लोग होते हैं तो खजूर खाने से अपने आपको रोख ही नहीं पाते, तो दोनों तरह के लोग होते हैं, लेकिन शायद आप नहीं जानते होंगे कि खजूर में भारी मात्रा में विटमिन्स, मिनरल्स और खनीश पदार्थ पाये जाते हैं। छोटे से डिखने वाले खजूर में भरपूर मात्रा में प्रोटीन भी होता है, इसके लावा फाइबर गुणों से युक्त होता है खजूर खजूर में विटेमिन B1, B2, B3, B5, E1 और विटेमिन C पाया जाता है इसके साथ ही पोटेशियम से लेस और सोडियम से युक्त खजूर इतने सारे फाइदे देता है जिसके बारे में आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी तो यह जानते हैं खजूर के फायदे खजूर में मौजूद प्रोटीन, विटेमिन और मिनरल से बोटी को शक्ती मिलती है जो लोग अधिक ठकान महसूस करते हैं थोड़ा काम करते ही ठक चाते हैं उन्हें रोजाना दो खजूर खाने चाहिए खजूर में अच्छी मात्रा में आईरन भी होता है जो लोग अधिक ठकान या कमजोरी महसूस करते हैं उन्हें आईरन के कमी होती है खजूर में मौजूद आईरन उसे कुछी दिनों में पूरा कर देता है इसके लावा खजूर का सेवन पाचन शक्ति को बढ़ाता है पेट सम्मंदी कैसी भी दिक्कत हो उसमें खजूर का सेवन राम मन इलाज शिद होता है ये पाचन शक्ति को सही कर भूक बढ़ाता है खजूर हिर्दय रोगियों के लिए बहुत अच्छा है यदि किसी को दिल का रोग है तो वो रोजाना दो से चार खजूर खाए खजूर बॉडी के कॉलिस्टरॉल को कंड्रोल करता है जिससे हिर्दय आगार जैसा खत्रा कम हो जाता है कम सोडियम और देर सारे मिनरल्स होने की वज़े से खजूर हमारी हड्यों के लिए अच्छा माना जाता है खजूर में मौजूद सेनिलियम, मैगनीज, कॉपर जैसे मिनरल हमारी हड्यों को मजबूती देती है जो लोग रोजाना वर्काउट करते हैं देर सारी कसरत करने के शौकीन है उन्हें खजूर आवशे ही खाना चाहिए ये उन्हें बिना किसी परिशानी के कसरत करने में सहयोग देगा जो लोग रोजाना खजूर खाते हैं उन्हें कोई भी संक्रमन अपना शिकार नहीं बना सकता आजकल जिस तरह का परदूशन शहरों में फैला हुआ है उसे सबसे ज़्यादा धूल संबंदिक संक्रमन होता है ये संक्रमन शरीर में अधिक फैल जाने से भिन भिन प्रकार के बीमारिया जन्म देती है इस सबसे बचने के लिए रोजाना दो खजूर खाने चाहिए खजूर में सलफर पाया जाता है जो शरीर में पैदा हो रहे शंक्रमन को काटता है और हमें बिमारियों से बजाता है ये फाइदा उनके लिए है जो पतले और अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं शरीर से बेहत कमजोर या यू कहें कि अंडर वेट लोगों को खजूर खाने चाहिए ऐसे लोग चाहे तो दिन में तीन से अधिक भी खजूर खा सकते हैं खजूर का मीठापन और इसमें मौझूद प्रोटीन की भारी मात्रा बजन बढ़ाने में कारगर शिद होती है एक किलोग्राम खजूर में कुल 3000 क्यालोरी होती है जो बजन बढ़ाने के लिए सही मात्रा है आप इन्हें कैसे खाएंगे आईए मैं आपको बताती हूँ आप खजूर को भीगो कर भी खा सकते हैं लेकिन ये फायदा तभी हासिल होगा, जब आप खजूर को सूखा नहीं बलकि भीगो कर खाएंगे रात बर साधरन पानी में खजूर भीगो कर रखने से, सुबह जब इसका खाली पेट आप सेवन करेंगे तो आपकी कितनी मी पुरानी कप्च होगी या फिर आप्रा होगा इन सब को वो चुठियों में साफ कर देगा केवल दो या तीन दिन इस प्रयोग को करने से कप्च की प्रेशानी दूर हो जाती है यदि आप दूद में भीगो कर खजूर खाते हैं तो यह आपके पौरूश शक्ति को बढ़ाता है अगर दूद बकरी का हो तो और भी अच्छी बात है नहीं तो आप नॉर्मल दूद से भी इस्तमाल कर सकते हैं खजूर खाने से कैंसर नहीं होता खजूर का या एक ऐसा गुण है जो अधिकतर लोग नहीं जानते महिलाओं में आज कल उदर कैंसर यानि की साधारन भाशा में जिसे पेट का कैंसर भी कहा चाता है वो काफी बढ़ गया है लेकिन खजूर खाने से उस पर गलाम लगाम लगाया जा सकता है उमिद करते हूं दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कर्मेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तो हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फ़र मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरे लूप चारों के साथ जिससे आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लि वीडियो को लाइक करे शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सबी वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके